सो गुड मॉर्निंग गाइस तो चलिए आज का हमारा रिवीजन का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो पहले कुछ स्टैटिक क्वेश्चंस लेते हैं। देखिए, नाबार्ड के अध्यक्ष का नाम बताइए पहले तो आप मुझे। गोविंद राजू चिंटला इनका नाम है। नाबार्ड का हेडक्वार्टर मिलेगा आपको मुंबई में। इसकी स्थापना कब हुई थी? 12 जुलाई 1982 को। और किस समिति की सिफारिश पे ये बना था? तो शिवरमन समिति। देखो, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। इसकी स्थापना होती है 12 जुलाई 1982 को। इसकी फुल फॉर्म होती है National Bank for Agriculture and Rural Development. अब सिडबी के अध्यक्ष का नाम बताइए। एस रमना। अभी नए बने थे। सिडबी का हेडक्वार्टर लखनऊ में है और इसकी फुल फॉर्म होती है Small Industries Development Bank of India. अच्छा, दुनिया की पहली एंटी पैरासिटिक दवाई का नाम क्या है? तो आंसर होगा आइवरमेक्टिन। और ये जो दवा है ये बेसिकली दी जाती है पेट के कीड़े मारने के लिए, राउंड वॉर्म जिन्हें आप कहते हो। अच्छा, विश्व की पहली वैक्सीन कौन सी खोजी खोजी गई है? तो स्मॉल पॉक्स की खोजी गई थी, जिसे आप चेचक बोलते हो। किसने खोजी थी? एडवर्ड जेनर ने। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जेनेवा, स्विट्जरलैंड में है। इसकी स्थापना होती है 7 अप्रैल 1948 को, इसीलिए 7 अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे मनाते हैं। प्रेसिडेंट इसके तेद्रोस अधनोम है। चलिए आपके लिए एक प्रश्न है। डब्ल्यू एच ओ के अभी कार्यकारी बोर्ड के नए अध्यक्ष बन गए हैं और उन्होंने डॉक्टर हर्षवर्धन की जगह ली है। आ, उनका नाम क्या है और वो किस कंट्री से हैं बताइए। ये इंपॉर्टेंट नाम है, आपको याद होना चाहिए। अब बताओ, जायद अवार्ड ये किस देश का सर्वोच्च अवार्ड है? यूनाइटेड अरब अमीरात का, जो मिल चुका है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी। बताइए, मैथ का नोबेल अवार्ड किसे कहते हैं? एबल पुरस्कार को कहा जाता है। और एशिया का नोबेल पुरस्कार किसे कहते हैं? रेमन मैग्सेसे अवार्ड को कहते हैं, जो कि मनीला फिलीपींस में दिया जाता है। अच्छा, एस शेप में आपको कौन सा महासागर मिलता है जिसका शेप एस की तरह है? तो आंसर होगा अटलांटिक महासागर, ये याद रखना। और अगर आपसे पूछे कि अटलांटिक महासागर से पैसिफिक महासागर जाने के लिए किस संधि का उपयोग होता है, तो पनामा जल संधि का। बढ़ते हैं आगे। और हाँ गाइस, देखिए, इंडिया के टॉप बैंक एडुकेटर्स एक बार फिर अनअकैडमी पर आपके लिए ला रहे हैं ढेर सारी फ्री क्लासेस। तो अनअकैडमी की हर क्लास कंडक्ट की जाती है आपके बैंक की हर परीक्षा की तैयारी को और भी ज्यादा मजबूत करने के लिए। और ये सारी फ्री क्लासेस आपको मिलेंगी अनअकैडमी पर, जहां पर आप अपने फेवरेट टीचर के साथ अपने घर से अपने पर्सनल शेड्यूल के हिसाब से पढ़ सकते हैं। और अनअकैडमी की हर क्लास आप लाइव नहीं तो बाद में रिकॉर्डेड सेशन के द्वारा भी अटेंड कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो क्लास को डाउनलोड करके ऑफलाइन भी देख सकते हैं। और आप लाइव क्लास में आस्क अ डाउट फीचर के द्वारा टीचर से अपने डाउट भी क्लियर करवा सकते हैं। और आप लाइव क्विजेज और टेस्ट सेशन भी अटेंड कर सकते हैं, जहां पर आपको अपनी लाइव रैंकिंग भी देखने को मिलेगी। और अनअकैडमी पर टोटल 12 भाषाओं में क्लासेस कंडक्ट होती है, तो आप अपनी फेवरेट भाषा में क्लास अटेंड कर सकते हैं।
आप अपने टीचर के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं, लाइव पोल में पार्ट ले सकते हैं और ये सभी फीचर आपको मिलेंगे एक ही प्लेटफॉर्म पर, एक ही सब्सक्रिप्शन के साथ। तो आज ही सब्सक्राइब करें अनअकैडमी पर और इन सभी बेनिफिट्स का लाभ उठाइए। और हाँ देखिए, अगर आप मेरा कोड जो कि है CRACK EXAM 10 यूज़ करते हैं तो आपको एडिशनल 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिलता है। तो आपको इन सभी क्लासेस के जो लिंक हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहां जाकर के आप इन सब का बेनिफिट उठा सकते हैं। अभी हम बढ़ते हैं आगे। तो इम्पोर्टेंट डेज में हमारा पहला प्रश्न है विश्व मुख स्वास्थ्य दिवस यानी कि वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे, ये 20 मार्च को मनाया जाता है। इसकी थीम रही थी be proud of your mouth. फिर बताइए इंटरनेशनल हैप्पीनेस डे, अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस, ये 20 मार्च को ही होता है और इसकी थीम थी शांत रहें, समझदार बने, दयालु हों, यानी कि keep calm, stay wise, be kind. फिर बताइए विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड स्पैरो डे, ये भी 20 मार्च को ही होता है। इसकी थीम थी I love sparrow. फिर बताइए वर्ल्ड स्लीप डे कब होता है? ये 19 मार्च को होता है और इसकी थीम थी रेगुलर स्लीप हेल्दी फ्यूचर। बताइए वैश्विक पुनरावर्तन दिवस ग्लोबल रिसाइकलिंग डे कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 18 मार्च को और इसकी क्या थीम थी? रिसाइकलिंग हीरोज। बताइए राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब मनाया जाता है यानी कि नेशनल वैक्सीनेशन डे, ये 16 मार्च को मनाया जाता है। और वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे कब होता है? ये होता है 15 मार्च को और इसकी थीम थी टैकलिंग प्लास्टिक पॉल्यूशन। अच्छा, वर्ल्ड किडनी डे कब होता है? तो याद रखना ये कोई फिक्स्ड डे नहीं होता है, इसका मार्च के दूसरे गुरुवार को मनाते हैं। इस बार हमने 11 मार्च को मनाया। इसकी थीम थी living well with kidney disease. फिर बताइए अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस इंटरनेशनल वुमेन डे कब होता है? 8 मार्च को होता है और इसकी क्या थीम थी? Women in leadership achieving an equal future in a COVID nineteen world. अब बताइए राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस नेशनल सेफ्टी डे कब होता है? ये 4 मार्च को होता है। इसकी थीम थी रोड सेफ्टी। तो अब हम लोग करेंगे पिछले 6 महीने के current affairs का रिवीजन। तो देखिए इसमें हमारा पहला प्रश्न क्या है कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में किसे शामिल किया गया था? योगासन को। और ये होगा कहाँ पे इस बार इसका चौथा संस्करण? ये हरियाणा के पंचकुला में होगा। UIDAI के नए सीईओ कौन बने? सौरभ गर्ग बने हैं। UIDAI मतलब क्या होता है? The unique identification authority of India. बताइए प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार का कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ा दिया गया, उनका नाम क्या है? के विजय राघवन है। और किसे महाराष्ट्र भूषण अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? आशा भोसले को। अब बताइए भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण यानी कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? संजीव कुमार को। और इसके मंत्री कौन है? यानी कि नागरिक उड्डयन मंत्री कौन है? हरदीप सिंह पुरी ही है। होला मोहल्ला त्योहार ये किस राज्य में मनाया जाता है? तो आंसर होगा पंजाब में।
और भारतीय खाद्य निगम के सीएमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा आतिश चंद्र को, यानी कि food food corporation of India के अध्यक्ष बने। अभी किस यूनियन टेरिटरी को टीबी से मुक्त घोषित कर दिया गया? इसके अलावा जम्मू कश्मीर का बडगाम जिला है, उसको भी टीबी से मुक्त घोषित कर दिया गया। और टीबी डे कब मनाते हैं हम? 24 मार्च को मनाते हैं और इस बार की थीम थी द क्लॉक इज टिकिंग. और भारत का लक्ष्य क्या है? टीबी को खत्म करने का 2025 का। 2030 लक्ष्य है मलेरिया को खत्म करने का। चलो आप बताओ कमेंट बॉक्स में टाइप करके वर्ल्ड मलेरिया डे कब मनाया जाता है, और उसकी थीम पता हो तो वो भी बताओ। अगला प्रश्न देखिए, रक्षा के संदर्भ में वज्र क्या है, जिसे हाल ही में खबरों में देखा गया। वज्र एक अपतटीय गश्ती पोत है, यानी कि ऑफशोर पेट्रोल वेसल, जिसे अभी सेना में शामिल किया गया था। बढ़ते हैं आगे। अच्छा, फिर बताइए किस हिंदी लेखक को 2020 के व्यास सम्मान से सम्मानित किया जाएगा? तो आंसर होगा प्रोफेसर शरद पगारे को। अब बताइए अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत किस स्थान पर रहा? तो 40वें स्थान पर रहा था। और किस देश में दुनिया की पहली शिप टनल बनेगी? नॉर्वे में बनेगी। नॉर्वे की कैपिटल ओस्लो है, करेंसी नॉर्वेजियन क्रून है। यहाँ के प्रधानमंत्री हैं एरना सोलबर्ग। अब बताइए माई एक्सपेरिमेंट्स विद साइलेंस नाम की बुक को किसने लिखा? समीर सोनी ने लिखा है। बताइए भारत के जो अभी नए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है उनका नाम क्या है? एन वी रमणा, 48th नंबर के हैं। इनसे पहले थे शरद अरविंद बोबड़े, ये अप्रैल में रिटायर्ड हो गए। और मैंने आपको बताया था, देखो 48 का आधा करेंगे तो आता है 24। 24 नंबर के आपके अभी मुख्य चुनाव आयुक्त चीफ इलेक्शन कमिश्नर बने हैं कौन, क्या नाम है उनका? सुशील चंद्रा। बताइए किस राज्य सरकार ने मेरा मास्क मेरी सुरक्षा अभियान को शुरू किया था? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश ने। और किस बैंक ने great place to work award जीता था? तो आंसर होगा E S A F small finance bank ने, जिसका हेडक्वार्टर है त्रिशूर केरल में। अब बताइए किस राज्य में केला महोत्सव का आयोजन किया गया? तो उत्तर प्रदेश में। और एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन कहाँ पे खोला गया? तो आंसर होगा श्रीनगर में, और इसका नाम है Indira Gandhi memorial tulip garden. अच्छा बताइए कौन सा केंद्रीय मंत्रालय बुजुर्गों के लिए पोषण अभियान शुरू करेगा? तो आंसर होगा सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय। थावर चंद गहलोत इस ये मंत्रालय संभालते हैं। तो अब हम लोग रिवाइज करेंगे कल के current affairs को।